दोस्तों, चीन के बारे में आप जो भी सोचें, पर एक बात तो आपको माननी पड़ेगी कि चीन एक काफ़ी इंटरेस्टिंग देश है, जहाँ पर हर एक चीज़ दुनिया से बहुत अलग है। चीन एक कम्युनिस्ट देश है, लेकिन बाकी कम्युनिस्ट देशों की तुलना में अभी भी चीन में एक लीडर को इलेक्ट किया जाता है, चाहे जैसे भी किया जाता हो। इसीलिए वहाँ की politics की कहानी जाननी उतनी ही ज़रूरी हो जाती है। अभी हाल ही में xijinping तीसरी बार चीन के राष्ट्रपति बने हैं, जिसने फिर से लोगों का ध्यान चीन की तरफ़ खींच दिया था। लेकिन ऐसे बहुत ही कम लोग हैं जो ये जानते होंगे कि आखिर चीन में Election कैसे होता है। और आज की इस वीडियो में हम यही जानने वाले हैं, तो अंत तक बने रहेगा वीडियो में हमारे साथ। लेकिन वीडियो शुरू होने से पहले अगर आप चैनल पर नए हैं या आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करना और बेल आइकॉन दबाना ना भूलें। चीन के Election को समझने के लिए पहले हमें आज से 22 साल पहले के चीन में जाना पड़ेगा, जब पहली बार किसी चाइनीज प्रेसिडेंट ने खुद अपनी पोस्ट से रिटायरमेंट लिया था। ये थे जियांग ज़ेमिन, जिन्होंने न सिर्फ रिटायरमेंट लिया बल्कि रूल्स भी बना दिए कि दो बार से ज़्यादा कोई प्रेसिडेंट नहीं बन सकता, और साथ ही एक एज लिमिट भी प्रेसिडेंट की पोस्ट पर लगा दी, जिसे फाइनली xijinping ने 2018 में कैंसिल कर दिया था। यहीं से चीन को एक इंट्रा पार्टी Democracy कहा जाने लगा, यानी कि पार्टी तो एक ही है लेकिन पार्टी के अंदर इलेक्शंस हुआ करेंगे। इस पॉइंट पर एक बार हम दोबारा डिस्कस करेंगे, लेकिन पहले इस बात पर आते हैं कि आखिर ये Election होता कैसे। जब से चीन की communist party का गठन हुआ है तब से हर पांच साल में वो एक पार्टी कांग्रेस के नाम से जाने जाने वाली मीटिंग रखते हैं। इस साल 16 अक्टूबर को ट्वेंटियथ पार्टी कांग्रेस ऑर्गेनाइज की गई थी, जिसमें देश भर से 2300 डेलीगेट्स हिस्सा लेने आए थे। ये डेलीगेट्स पार्टी के लो रैंकिंग मेंबर्स होते हैं, जिसमें फैक्ट्री वर्कर्स से लेकर सेलिब्रिटीज और मेयर्स तक शामिल होते हैं। ये इवेंट काफ़ी सीरियस होता है। इस इवेंट से पहले चीन में सभी तरह के विरोधियों को हाउस अरेस्ट में रख दिया जाता है, सारे वीपीएन ब्लॉक हो जाते हैं और चीन की सड़कों पर पुलिस की पेट्रोलिंग भी बढ़ जाती है। इस बीच सभी प्राइवेट कंपनीज को इस सख्त हिदायत दी जाती है कि वो कोई बड़ी अनाउंसमेंट ना करें, ताकि पूरा देश इस एक इवेंट पर फोकस कर सके। इसके बाद पहले दिन पार्टी के सेक्रेटरी का भाषण होता है, जिसे पॉलिटिकल रिपोर्ट कहा जाता है, और इसमें पिछले पाँच साल में हुए काम के बारे में सबको ब्रीफ किया जाता है और अगले पाँच साल का एजेंडा तय किया जाता है। इसके बाद ये तेईस सौ डेलीगेट्स इस स्पीच को अच्छे से स्टडी करते हैं या फिर स्टडी करने का ढोंग करते हैं, क्योंकि यहाँ जो भी कहा जा रहा है वो सभी पार्टी डेलीगेट्स को पहले से ही पता है कि उन्हें क्या करना है। इसके बाद ये बात होती है कि पार्टी के कॉन्स्टिट्यूशन में क्या बदलाव करने हैं, और फिर जब ये सब काम हो जाता है तो हम Election की तरफ बढ़ते हैं। ये तेईस सौ पार्टी डेलीगेट्स दो सौ चार सेंट्रल कमेटी के मेंबर्स को चुनते हैं। ये Election काफ़ी सिंपल होता है, क्योंकि सभी को पता है कि वोट किसे करना है। 2017 में सिर्फ 222 कैंडिडेट्स ही 204 सीट के लिए खड़े हुए थे और हर बार ऐसा ही होता है। खैर, जब सेंट्रल कमेटी को सेलेक्ट कर लिया जाता है तो इसमें भी एक पेच ये है कि इसमें आधे तो फुल मेंबर्स होते हैं, जिन्हें वोटिंग राइट्स मिलते हैं, और आधे ऑल्टरनेट्स कहे जाने वाले मेंबर्स होते हैं, जिन्हें सिर्फ़ इसलिए सेलेक्ट किया जाता है कि अगर कोई फुल मेंबर रिजाइन कर दे या उसकी मौत हो जाए तो ऑल्टरनेट्स उसे रिप्लेस कर पाए। सेंट्रल कमेटी का काम होता है अगले दिन मिलकर एक 25 मेंबर की पोलिट ब्यूरो चुनने का। ये पोलिट ब्यूरो इसके बाद सात से नौ लोगों की एक स्टैंडिंग कमेटी को चुनती है और फिर इस स्टैंडिंग कमेटी का हेड पार्टी का जनरल सेक्रेटरी बनता है, जो कि xijinping को चुना गया था। पर एक इंटरेस्टिंग बात यह है कि इन लोगों ने पार्टी का जनरल सेक्रेटरी चुना है, देश का प्रेसिडेंट नहीं। प्रेसिडेंट चुनने के लिए तो एक अलग ही प्रक्रिया है, जिसे नेशनल पार्टी कांग्रेस में चुना जाता है। और इस मीटिंग में चीन की communist party के अलावा कई और भी पार्टीज़ हिस्सा लेती हैं। अब ये बात शायद आपको फिर से कंफ्यूज कर रही होगी कि आखिर चीन में तो एक पार्टी का राज है, और अगर प्रेसिडेंट किसी और ही ढंग से चुना जाता है तो आखिर हमने इतनी देर आपको पार्टी के जनरल सेक्रेटरी के चुनाव की प्रक्रिया क्यों समझाई? यही है चीन की कंफ्यूज राजनीति। पर घबराइए मत, आपके सब सवालों के जवाब हमारे पास हैं। चीन में अलग अलग पार्टी जरूर हैं, लेकिन ये सब एक यूनाइटेड फ्रंट के तले काम करती हैं और ये सिर्फ प्रेसिडेंट चुनने के लिए हैं। एक्चुअली चीन में प्रेसिडेंट के पास कोई पावर ही नहीं है, जितनी भी पावर्स हैं चाइनीज communist party के जनरल सेक्रेटरी के पास है। जैसे कि चीन की मिलिट्री को प्रेसिडेंट नहीं बल्कि पार्टी का जनरल सेक्रेटरी कंट्रोल करता है। वहां की communist party सरकार से भी बड़ी है, इसीलिए शहर के पार्टी सेक्रेटरी को 001 नंबर की लाइसेंस प्लेट दी जाती है, जबकि उस शहर के मेयर को 002 नंबर्स की, जो साफ दर्शाता है कि पावर में कौन है। इसलिए जब भी xijinping अपने देश में घूमते हैं तो वो जनरल सेक्रेटरी की हैसियत से घूमते हैं। प्रेसिडेंट के रोल में तो उन्हें सिर्फ इसलिए आना पड़ता है ताकि वो बाकी देशों की सरकारों से डील कर सकें, क्योंकि आप जानते हैं कि जब दो देश आपस में इंटरैक्ट करते हैं तो उनके बीच में एक प्रोटोकॉल होता है। जैसे कि विदेश मंत्री दूसरे विदेश मंत्री से मिलेगा, सीधा प्रधानमंत्री से नहीं मिलेगा। और इसीलिए xijinping पार्टी के जनरल सेक्रेटरी की हैसियत से किसी और देश के प्रमुख से नहीं मिल सकते, इसीलिए वो अपने प्रेसिडेंट वाले रूप में आ जाते हैं। हमने आपसे शुरुआत में कहा था कि हम जियांग ज़ेमिन के टॉपिक पर फिर से वापस आएंगे, तो आइए इसे समझते हैं। जब जियांग ज़ेमिन ने प्रेसिडेंट की पोस्ट से रिजाइन किया तब भी वो पार्टी के जनरल सेक्रेटरी थे, इसलिए रिजाइन करने के बावजूद भी उन्हीं के हाथ में सारी पावर्स थी। जो टर्म्स लिमिट और एज रेस्ट्रिक्शंस उन्होंने लगाए थे वो सिर्फ प्रेसिडेंट की पोस्ट पर थे, ना कि जनरल सेक्रेटरी की पोस्ट पर। यानी कि अगर xijinping 2018 में रेस्ट्रिक्शंस नहीं भी हटाते तो तब भी वो पूरी पावर को खुद ही कंट्रोल कर सकते थे, पर उनका इन रेस्ट्रिक्शंस को हटाना अपने देश के लिए नहीं, बल्कि दुनिया के लिए एक संदेश था कि वो कितने स्ट्रांग लीडर हैं। चीन की communist party चीन की सरकार से भी ज़्यादा पावरफुल है, जिस वजह से उनके पास अपना एक अलग ही जस्टिस सिस्टम है, जो वहाँ की किसी भी कोर्ट के फैसले को पलट सकता है या मानने से इनकार कर सकता है। इसीलिए इस वक्त xijinping के सबसे इंपॉर्टेंट टाइटल्स जनरल सेक्रेटरी और हेड ऑफ द मिलिट्री है, ना कि प्रेसिडेंट ऑफ पीआरसी। लेकिन फिर भी xijinping चाइनीज लीडर्स के बीच में एक बहुत ही अलग तरह के लीडर हैं। अगर आप जियांग ज़ेमिन को ही देखें तो जनरल सेक्रेटरी बनने के बाद भी उन्हें छह साल लगे थे अपनी पार्टी पर पूरी तरह से कंट्रोल पाने के लिए। लेकिन xijinping ने यही काम बहुत तेजी से अपने शुरुआती कुछ सालों में कर दिया था, जिसके पीछे भी एक इंटरेस्टिंग कहानी है। xijinping के पिता एक रेवोल्यूशनरी फाइटर और चीन की communist party में एक हाई रैंकिंग मेंबर थे, जिस वजह से शी की जिंदगी काफी ऐशो आराम से गुजर रही थी और ऐसे लोगों को प्राइसलिंग्स कहा जाता है। लेकिन शी के टीनेज के दिनों में चीन में कल्चरल रेवोल्यूशन का दौर चल रहा था और तब ऐसे ही बच्चों को बहुत बुरी नजर से देखा जाने लगा। इस समय में तब की सरकार ने शी को खेती करने के लिए परिवार से दूर एक गांव में भेज दिया। उनके पिता को भी अरेस्ट कर लिया गया। लेकिन 1976 में माओ के मरने के बाद उनकी किस्मत पलटी और जितने भी प्राइस लिंक्स थे उन्हें अब सरकार में काफी ऊंचे पदों पर नौकरी मिलने लगी। यहाँ भी शी ने एक समझदारी भरा फैसला लिया और सरकारी जॉब तो ले ली, लेकिन किसी बड़ी पोजीशन पर नहीं, क्योंकि बड़ी पोजीशन पर बैठने वाले प्राइसलिंग्स को बाद में सीनियर्स प्रमोशन नहीं देते थे, क्योंकि उन्हें खुद के पद जाने का खतरा रहता था। लेकिन शी ने क्योंकि एक लो रैंक से शुरू किया था, इसलिए उन्हें लगातार प्रमोशन मिलता रहा और वो पार्टी के करीब आते गए। और क्योंकि वो कभी एक लो रैंक ऑफिशियल हुआ करते थे, इसीलिए किसी को डर नहीं था कि वो उनका पद ले लेंगे। लेकिन इन्हीं प्रमोशंस का फायदा उठाकर शी ने पार्टी के कई लोगों से अच्छे रिश्ते बना लिए और पार्टी के पूरे फंक्शन को भी अच्छे से समझा। जब उन्होंने जनरल सेक्रेटरी के पद के लिए अपना दावा ठोका, तब वो सारे पॉलिट ब्यूरो मेंबर्स को जानते थे, क्योंकि वो काफी संघर्ष करके ऊपर आए थे, इसलिए पार्टी में उनकी इज्जत भी काफी बढ़ गई थी। शी ने सत्ता संभालते ही धीरे धीरे अपने सारे पॉलिटिकल ओपोनेंट्स को खत्म करना शुरू कर दिया और आज के समय में कोई भी चीन की communist party में ऐसा नेता ही नहीं बचा है जो उन्हें रिप्लेस कर सके। इस तरह वो तीसरी बार इलेक्ट हुए हैं। उम्मीद है आपको आज की इस वीडियो से काफी कुछ नया जानने को मिला होगा। आपको अगर ये वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें और अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो जाने से पहले चैनल को सब्सक्राइब करना भी ना भूलें।